हेलो वेल्कम टू बालाजी एजुकेशन पॉइंट मैं आप सब का बालाजी एजुकेशन पॉइंट के प्राइविट चैनल पे स्वागत करता हूं बेसिकली आज का जो वीडियो रहेगा वो वीडियो रहेगा पंजाब राजदेव मौजूद्धा मामले यानि की पंजाब स्टेट करंट फिर पंजाब स्टेट करंट फिर यानि की पंजाब राज्य की सबसे महत्तपूर न्यूज जनवरी 2021 से लेकर दिसंबर 2021 तक यानि की इस वीडियो के अंदर हम लगबग पंजाब स्टेट क्रंट फिर कवर करेंगे पिछले एक साल का यह मैरत हों वीडियो है लगबग इस वीडियो का डुरेशन जो है दो से तीन घंटे के बीच में रह सकता है इस वीडियो के अंदर 2021 के अंदर पंजाब का जो बजेट आया उसके उपर complete analysis रहेगा पंजाब के प्रतेक महिने के अंदर जितने भी important question बनते हैं mc के वो बनते है current fair के उपर वो भी हम cover करेंगे hello this lecture is presented by me my name is यतिन सिंगला चलिए आगे बढ़ते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं कि बाला जी एजुकेशन पॉइंट की एप के उपर Republic Day का offer लगा हुआ है 50% off on all courses flat 50% off है यह जो हमारी सेल है 25 से लेकर 28 जनवरी के बीच में रहेगी ज्यादा जानकारी के लिए आप call कर सकते हैं 9646810103 के उपर अगर इस लेक्षर का PDF आपको चाहिए तो आपको बालच एजुकेशन पॉइंट का टेलीग्राम चैनल जॉइन करना होगा लगबग 13000 से ज्यादा पंजाब के स्टूडेंट्स चैनल के अंदर है इस चैनल को जूरूर जॉइन करिएगा पंजाब के हरे छ आगे बढ़ते हैं लेते हैं आज का पहला कोशन पहले कोशन में पूछा है भारतिया हवाई सेना ने देखिए एक बात मैं आपको यहां पर क्लियर कर दूँ कि यह जो वीडियो है बाइल एंगोल रहेगी इंग्लिश और पंजाबी दोनों बाशा में लिखा मिलीगा हाल ह वाई सेना ने यानि की इंडियन एर फोर्स में एस फोर हंडर्ड वैरी वैरी इंपॉर्टन कोश्चन एस फोर हंडर्ड एर डिफेंस मिसाइल सिस्टम को भारत के किस्टाजयक में वैस्टर्न सेक्टर की तरफ जो है डेपलॉय किया है देखिए पहले यहां पर आप अपन तो भारत ने एस फोर हंडर्ड खृदा है रशी यह बात याद रखनी है एस फोर हंडर्ड एर फोर्स मिसाइल सिस्टम करिदा है किससे रशीया से और जो टोटल देखिए इंडिया ने टोटल पांच स्कॉड्डरन जो है इसके बाई किये हैं टोटल 36000 क्रोड रुपए की यह डील है बारत के इतिहास में वान ओफ बीगेस्ट डिफेंस डील है टोटल पांच स्कॉडरन जो है बाई की है उसका जो पहला स्कॉडरन है वह पंजाब स्टेट के वेस्टन सेक्टर में लगाया जाएगा यही कोशन में पूचा गया है कि एस फोर हंडर्ड जो एर डि फिक्चर को जरा ध्यान से देखिए एस फोर हंडर्ड डिफेंस रेंज ठीक है टोटल पांच स्कॉडरन आने हैं एक लगेगा यहां पर यह जो सरकल है यह आपको इनकी रेंज दिखा रहा है एक एस फोर हंडर्ड की जो टोटल रेंज है वो लगबख 400 किलोमेटर यह यह आ गया दूसरा यहां पर आप दे सकते हैं थार तीन तो इंडिया के वेस्टन बाउंडरी को कवर करेंगे तीन स्कॉडरन जो है यह इंडिया की कम्प्लीट वेस्टन बाउंडरी को कवर करेंगे यानि की पाकिस्तान की तरफ से आने वाला जो ठ्रैक है एक आपको यहां प प्वाले थ्रेट को कवर करने के लिए तोटल पांच में से पहला स्कॉडर्ण जो है पंजाब के वेस्टन में लगाया गया है एक कोशन हाली में यह पूछा गया था कि जो s-400 है रशिया की किस कमपनी द्वारा बनाया गया है तो इसे बनाया गया है घुल्माज और्शन गर्रमंट के साथ मिलकर यह बनाया है आपको बता दूं S-400 के बाद रशिया जो है औरेड़ी S-500 जो है ड्वेल्प कर चुका है और S-600 के उपर वर्क कर रहा है अभी तक के जितने भी एर के डिफेंस सिस्टम है उनमें से सबसे किफायती और सबसे ज्यादा बड़ी आगर माना गया है तो S-400 माना गया है लेते है जी नेक्स्ट नियूज में पूछा गया है कि हाल ही में किस राज्य दे मुखमंत्री द्वारा लॉड क्रिशन बलराम जगन जगनात रतियात्रानू स्टेट फेस्टिवल एन्यूल स्टेट फेस्टिवल जिड़ा अनौंस किता गया हाल ही दे विच केड़ी स्टेट दे पंजाब दे मुखमंत्री शिरी चरण जी सिंग चन्नी जी दे द्वारा अनौंस किता गया है यहाँ पर आप फोटो में देख सकते हैं यहाँ पर आपको तीन आइकॉन दिख रहे हैं एक में बगवान क्रिशन है एक में उनके भड़े बाई बलराम है और एक में उनकी छो बद्रा होती है इनकी जो जगनाथ यात्रा है यह सबसे पहले फेमस है सबसे ज़्यादा पूरी जगनाथ यात्रा पूरी औरिसा के अंदर एक राज्य है और जिला है और औरिसा राज्य के अंदर बगवान जगनाथ का सबसे भव्यमंदिर है और वहीं से सबसे बड़ी र रतियात्रा निकलती है यह कोशन भी कई बार पूछा गया है कि दुनिया की सबसे बड़ी रतियात्रा कहा निकलती है बगवान जगननाथ की रतियात्रा होती है और इसी फेस्टिवल को पंजाब के चीफ मिस्टर शीरी चरंजी सिंग चन्नी जी के दुबारा एन्यूल स्टेट फेस्टिवल पंजाब का अनाउंस किया गया है इसके लाबा पंजाब गॉर्मेंट ने एक बगवान कृशन का मंदिर है एक और्गनाइजेशन है जिसको हम लोग इस कौन बोलते हैं इस कौन बोलते हैं इस कौन टेंपल बड़े मशूर होते हैं पंजाब द्वारा ذi करोड रुपय की फंडिंग दी गई है िसकोन टेंपल को इस कौन टेंपल को जोकि लुध्याना में ये भी आमको याद रख रहे है इस कौन टेंपल उध्याना को डाई करोड रुपे की फंडिंग दी गी है इसके लाबा पंजाब गोवर्मेंट आसो डेवल्पिंग भागवत गीता इंडर रिसर्च सेंटर इन पत्याला के अंदर एक भागवत गीता भागवत गीता रिसर्च सेंटर तो भाई मैंने आपको चार इंपोर्टेंट कोशन बताए कि हाल ही में किस स्टेट ने लौर कृष्ण बलराम जगनाथ रतियात्रा को अपना स्टेट फेस्टिवल अनौंस किया वो भी एन्यूली डैडिस पंजाब पंजाब के मुखमंत्री शिरी चरंजी सिंग चन्नी जी क को डाई क्रोड रुपे का फंड दिया यह कौन मंदिर जो है लुद्याना में वैसे भारत के लग लग राज्या में भी फैले हुए हैं बागवत गीता रिसर्च सेंटर जिसमें हमारी जो पुरातन संस्कृति है उसके उपर रिसर्च करी जाएगी और बच्चों के बारे म बनते हैं और यह उडिसा उडिसा राज्या के पूरी जीले में उसको पूरी जगनात बोलते हैं अगले कोशन की तरफ बढ़ते हैं अगले को नेक्स्ट कोशन है निमन लिट्वे से कौन सा ऐसा भारत्य क्रिकेटर है जिसने हाल ही में अपनी तीनों फॉर्मेट टीनों फॉर्मेट यानि की टीट्वेंटी ठीक है जी 50 50 ODI बोल सकते हो वन डे बोल सकते हो यह टेस्ट मैस से कंप्लीटली अपनी डिटार्मे क्रिकेटर बोलते हैं ठीक है पंजाब दी आन बान तेशान हर्पजन सिंग इन्होंने हाल ही में अपनी जो है सबी तरीके के किरकट के फॉर्मेट से इवन की आई प्रियल से भी ठीक है जी अपनी रिटार्मेंट अनौंस कर दी है जब भी कोई बड़ीया क्रिकेटर या को नजन बेस मैश्तु कंशे मैशसट्ण दीॉबाथा हरवजन संग नैं अपना फ्रस्ट देब्यू मैच जो है उन्नीस प्रस्वाटान मैच जो है अगेंस्ट न्यूजी लैंड इशलेंड धेला था और ये मैच वन टेया आइक था we strongman ऐटा स्थी लड़ीया एक है यो के पूछा जाए हर्बजन सिंग अपना आकरी मैच कब खेला तो हरबजन सिंग ने अपना लास्ट मैच 2016 के अंदर हर получится ने और यह याद रखीगा यह मैच हुआ था अगेंस्ट यूए यूए की टीम के खिला था मैच कंड़क्ट हुआ था बंगला देश में पहला मैच खेला अगेंस न्यूजी लैंड उनीस ओठानवे के अंदर शाह जहां में और आखरी मैच खेला था यूए के खिलाफ और ये बंगला देश में हुआ था ये भी आपको याद रखना है ये फर्स्ट इंडियं थे हर बजन सिंग वॉगस दा फर्स्ट इंडियं ऑ-टु टे कह टरिक है टुपे है ट्रिक इन टेस्ट मैच टेस्ट मैच के अंदर हट रिक लेने वाले पहले भारतीय थे हर बजन सिंग प्रिक क्या होता है जब आब लगातार तीन गोलों पे तीन विकेट्स लेते हो तो पहले भारतिया जिनों ने टेस्ट मैच के अंदर है ट्रिक ली थी डैड़ी और हर बजन सिंग और अगर मैं पूरे भारत के इतिहास की बात करूं तो अभी तक यह फोर्थ हाइस्ट विकेट टेकर हैं फॉर्थ हाइस्ट विकेट टेकर हैं इन टेस्ट मैच फॉर इंडिया पार्थ वल्यों टेस्ट मैच खेड़ दे हुए चोथे नंबर ते सब तो ज्यादा विक्ता लितिया ने हले तक पार्थ देते आस देविच इन्हें हर बजन सिंग ने यह बात आपको याद रखेंगे नेक्स आगे बढ़ है कोशन है कि वाट इसदानेम आफ ऑफ गवल ड़ंडी अपड़ पॉर्टल कैंड्यॉश के वेब साइट एक ट्रीक है की एक ट्रीक है की वेब साइट वेब साइट पोटल लॉट्ट बाइदा परगर गड़ सिंग ने अभी एड्ड प्रेसेंट यह हमारे एजुकेशन मि है इनके द्वारा हाल ही में एक पॉर्टल लॉंच किया गया है जिसका एम यानि कि उदेश्य क्या है तू प्रोवाइड प्रोफेशनल केरियर गाइडेंस तू दा स्कूल and college students of the Punjab ताकि पंजाब के school level पे और college level पे बच्चों को कैरियर कैसे choose करते हैं आने वाले future के लिए कैसे ready रहते हैं कौन सी चीज के लिए आपको ज्यादा मेंध करनी चाहिए professional SUBSCRIBE bowl न के लिए एक पॉर्टल लॉंच किया है उस पॉर्टल का नाम है पंजाब केरियर गाइडेंस पॉर्टल पंजाब केरियर गाइडेंस पॉर्टल वेरी वेरी इंपोर्टेंट पंजाब कैरियल गाइड़न्स पॉर्टल यह पोटल पंजाब गॉर्ड में ने एक एक इंटरनेशन संस्ता है यूनिसेफ एक इसके जो तेकनिकल पार्टनर है तेकनिकल पार्टनर का मतलब यह पूरा पॉर्टल जो है देखेगा उसको पीछे से टेक्निकली कंट्रोल करेगा टेक्निकल पार्टनर का नाम है आसमान फाउंडेशन आसमान फाउंडेशन ठीक है जी तो हाल ही में पंजाब के एजुकेशन मिस्टर परगर सिंग द्वारा स्कूल और कॉलेज के बच्चों के लिए केरियर गाइडेंस के लिए जो पोर्टल लॉंज किया गया उसका नाम है पंजाब केरियल गाइडेंस और यह किसके साथ मिलकर किया गया है यूनिसेफ के साथ मिलकर ठीक है जी नेक्स्ट आगे चलते हैं कोशन है जी आपको नीचे दो स्टेडमेंट दी गई है और इन दो स्टेडमेंट से कौन सी स्टेडमेंट सही है आपको इसके बारे में बताना है ठीक है जी देखें आपको पता होगा एक नमंबर 1966 को पंजाब का बाइफ्रेच्वेशन हुआ था यानि कि पंजाब की डिवीजन हुई थी पंजाब एक अलग राज्ये बना था और हरयाना एक अलग राज्ये बना था ठीक है तो अभी हाल ही में नमंबर में एक नमंबर को हर साल हम लोग अपना पंजाब डे या न्यू पंजाब दे सेलिब्रेट कर दिया उन्हों मद्दे नजर रखके है कोशन में बनाया है उनकोशन की कहनदा है कहनदा हर्याना वोज सेपरेटेड फ्रॉं पंजाब बाइद स्टेट री और्गनाइजेशन कमीशन 1953 हर्याने नूप पंजाब तो सेपरेड किता गया सी चीक ह है केंदा जी जिए रहा सेपरेड किता गया हर्याने नूप पंजाब तो ओकेड़े कानून दे तहाइद किता गया सी स्टेट री और्गनाइजेशन कमिशन 1953 टोटली नूप पंजाब और हर्याना वोज सेपरेटेड अकॉर्डिंग टू दा पंजाब एंड हर्याना किता गया से स्टेट री और्गनेशन कमिशन 1953 के तहर नहीं किये गए थे तो पहला ऑप्शन गलत है दूसरे ऑप्शन में कह रहा है दा प्रेजिदेंशल रेफरेंस इस रिक्वाइड बिफोर टेबलिंग एनी बिल फोर दा स्टेट री और्गनाइजेशन इन पार्लिमें इस तरी जैड रियॉड पार्लिमेंट चले के आना चानी हों और कि और फिल्गुल सही तो इन दोनों में से सेकंड ऑप्षन जो है बिल्कुल सही है इंडिया का पहला पहला स्टेट यह आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे इंडिया का पहला स्टेट जो भाशजा पर अलग हुआ था वो कौन सा था नेम ऑफ दा विच स्टेट डिवीजन ऑन दा बेसिज अव लेंगवेज ठीक है जी ओ स्टेट दा नाम जस्टो जिडी पाशादेदार ते सब तो पहली बार इंडिया दे विच डिवाइड होई पंजाब अते हर्याना एकनमंबर तो निश्व च्याटन होई सी अंडर दा एटिंद अमंडमेंट आफ इंडियन कॉंस्टिटिउशन यहां पर आप देख सकते हैं ग्रीन कलर में यह पंजाब है ठीक है और यहां पर आप देख सकते हैं यह नीचे जो मुर्गे की शकल में आपको दिख रहा है यहां पर आपक सिटे जो है वो दस है राज्यसभा की सिटे जो है वो पांच है यह याद रखिए लोकसभा की दस सिटे है और राज्यसभा की पांच सिटे है यह भी इंपॉर्टेंट है क्लिए हर्याना की इस समय जो सिय में उनका नाम है मनुहरलाल खट्र मनुहरलाल खट्र और यहां पर बीजेबी की गॉवर्मेंट बारतिया जनता पार्टी की गॉवर्मेंट है याद रखिए नेक्स नेक्स कोशन है ओप्रेशन रेड रोज तुक कर्भ लिक्वा प्रेडिंग वॉज लांस इन विच स्टेट इक उप्रेशन एक तरीके नालिक मोहीं चलाई गी जिनू नाम दिता गया ओप्रेशन रेड रोज यान की लाल गुलाब कीदे वास्ते चलाया गया ताकि जड़ी इ इक स्टेट तो दूसरे स्टेट उनू रोक्या जा सके हाल ही दे विच लिक्र नू रोकन वास्ते एहे ऑप्रेशन चलाया पंजार दे एक साइस एंड टेक्स्टेशन डिपार्टमेंट बारा कोशन डारेक्ट लिए बंदा है की ओप्रेशन रेड रोज एजेड़ा की दे इंपार्टमेंट भाट कोशन है याद रखी हो एग्या नेट्स अग्यवाद देओं नेक्स्ट कोशन है रेडियो उजाला पंजाब सूपर इंपॉर्ट है डबल स्टार लगा लिजिए जो मैं एक्ट्रा बाते बताता हूं उसको जरूर लिखो रेडियो उजाला पंजाब यह एक रेडियो चैनल है और सबसे बड़ी खासियत क्या है इसे जेल के अंदर जो क्र regulate किया घ्या है एसी मोहिम चलाए गई है किस पंजाब के जेल के द्वारा तो यह चलाए गी है सबसे पहले लुध्याना सेंटरल जेल के द्वारा एक मोहिम चलाए गई है और उस मोहि conten का नाम रखा गया है रेडियो Hal зв Legal स्टार्टेड बाए लुद्याना सेंट्रल जेल टोटल लुद्याना के बाद छे और ऐसे जेल हैं जो अपना अपना रेडियो चैनल अनौंस करने वाले हैं पहली बार हुआ है पूरे इंडिया के अंदर पूरे पंजाब के अंदर की किसी सेंट्रल जेल ने एक रेडियो चै कोस्तों कर धोने कपूरस दला सुन्ट्रेया थे का पूरांव सी इक पूर्थेल मोहिं scor arguably यहां तरह देह सकते हैं पर देख सकते हैं तीक है प्रवीन कुमार सिच नहीं इनका नाम वह याद रखा कर चेगा इनका नाम है परवीन कुमार सिना एडी जी पी ऑफ प्रिजन विंग वेलकम्ड वाइद ऑफिशली अर्द सेंटल जेल लुद्याना इन्हों ने इन्युग्रेशन किया था आपको बेसिकली प्यारे बच्चों कोशन यह याद रखना कि रेडियो जाला पंजाब जड़ा चै करने के लिए कि आप प्रेइर करने के लिए बायो एंजाइम जाइम एक तरके का ठीक आजी खाद होता है क्रिंट आधोर क्रिंधकिश्व फ्रेगमंटेश संट्सक्राइपने यह इंदे pseud devotee कि sun अ थीट आंचे इन्टी इस्तेमाल कर लिया इसकोशन चे पुच्छा गए भी पंजाब दे जड़े किसाने खासकर ए ओ किसाने जित्थे किन्नू जादा हुंद है किन्नू की ए एक फूरूट है थो नू पता हुगा ओरेंज प्लस निम्बु जोगना मिला के दोना दी हाइब्रड करके या दुला दे गुन इक बीज दे विच पाके जड़ा बं असटी युनु किन्हों कहने है ठीक है जी तक किन्हों जड़ा एह इस्तामाल कित्ता जारहे है पंजाब दे किसानाड़ा इक त्रिक के दिनाल खाद बनाना वास्ते वेरी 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 इंपोर्टेंट कोशिन क्लीर है हुन एक चीज में तो नो दसन लग गया है बड़ी त्यानल समझी हो बेसिकली पंजाब देक जीरा है फाजिल का सब तो जादा किन्नू उरे हुन दा है फाजिल का नो किन्नू बेल्ट ऑफ पंजाब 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 किन्नू तहोससे हैं पाङिवान थोसले निम्बूदी हाईबराइटी कछ इकार करके मैं डीरियट्टरूरी घ्रण्टिया मैं रेमियं ऐस्षिक भी थैकल है चीक अधियर चाने लेकाना परके सब्सक्रादिके से मंध्यर कहला अधिर भाज जान दा निचे गिर जान दा गाल जान दा साड़ जान दा जी इनुसरकार नहीं खरीदी फिर ओंड नुन इस बड़े बड़े डब्ड़े विचे बंद करके खाद बना लिखती जान दिया थूदा फ्रीमेंटेशन ठीक है फिर उनुद्ध इस्तमाल कर लिता ज इन स्वान एजा सिक्स्टीन थी एक कोश्चन है जी खतरना तो वाद चीफ मिनिस्टर बने आए कौन पंजाब था उन्हें एक्जाम चाहें पुछ रहने की चरंजी सिंग चन्नी जी जड़े पंजाब जे सीम बने ने यहें पंजाब दे किन्द में सीम बढ़े ने तर्शिर जिनने बीजेपी दिनाल एलाइंस करके इलेक्शन दे विचे लड़न दा फैसला किता है ठीक है इस तो इलावा इनना बारे कुछ होर में गल्ला दाजदा चरंजी सिंग चन्नी पंजाब दे इतिहास दे विच पहले परसन होए ने जेड़े की पंजाब दे सीम बने ने कि से दलित फैंबली तो फर्स सीम फ्रॉम दलित पाइचारा ठीक है दलित फैंबली तो बनना ले श्री चन्नी जी पहले सीम होई ने वेरी वेरी इंपोर्टेंट कोशन याद रखिए हो ते हमेशा जद भी कोई बंदा सीम बांदा है ओनना नुजेड़ा ओथ है ओथ यानि क पंजाब दे बनवारी लाल प्रोहित कौन बने बनवारी लाल प्रोहित किनू रिप्लेस करके बने ने वीपी सिंग बदनौर नूँ रिप्लेस करके बनवारी लाल प्रोहित पंजाब दे सी पंजाब दे गवर्नर बने ने पंजाब दे गवर्नर ते बनवारी लाल प्रोह यह ए गल भी तुसी याद रखने हैं बनवारी लाल प्रोहित जड़े ने 29 गवर्नर ने पंजाब दे उनत्ती में गवर्नर बने ने पंजाब दे ठीक है जी ते सोल में एड्मिनिस्ट्रेटिव हैड बने ने चंडिगर दे जे तुसी पंजाब जी स्टैटिक जी के त्यान साल पड़ी है मेरी एक वीडियो है पंजाब दी लगवाग पंजकन त्यादी साथे तीन लख बंदिया ने देख्या उन्हों पिछले छे मिन यह पोच में एक एक्ट करवाया जुनूं बोल देने चंडिगड एक्ट उनिसोचरासी ती नाम है चंडिगड एक्ट नाइंट और चंडिगड दा कंवाईलााव प्रोहित पंजाब दे नात्यमें गवरनर ने चंडीगड सोलमें एंड्मिट्रीटिव गंड़ख उन टामिलाड याद रखें इस तो पहला केला दे बहु干 उसाम प्रहें बढ़ा लंबा इतिहास लंब प्रोहित दा आई होप थो नुए सारा कोशन समझ आ गया होगा अग्यवाद्या जी नेक्स्ट कोशन है पंजाब चे तेई मा नमा जिला बने हैं ठीक है जी संगरूर जिले नू कटके यहां पर तुसी देख सकते हो उस जिले दा नाम है मलेर कोटला ठीक है पंजाब जोन पि दो आप बेच किन्ने ने चार मज्जेच भी किन्ने होगे पंजाब चार ता टोटल पंजाब जोन टोटल टेई डिस्टिक होगे ठीक है जी क्लियर है हुनी इस देविच रिगारिंग तिन कोशन में एक्स रादसन लगया नमबर वन एक परसन सी जिनरा नाम सी इफ्तकार इफ्तकार खान इफ्तकार अली खान पूरा नाम है या कई कताबच इफ्तकार खान लिखेया हो एहे लास्ट नवाब सी गे मलेर कोटला नवाब के दर आ जाए हैं लास्ट नवाब मलेर कोटला कोशन पुछ साग देने मलेर कोटला दा लास्ट नवाब कों सी ता मलेर कोटल वी हिसरे है जितनों पता होवे 1948 दे विच पैपसु बनी सी बाचो पैपसु नूँँ 1956 दे विच पंजाब दे नाल मर्ज कर दिता गया सी ठीक है जी ता मर्ज हों तो पहला है पैपसु दा हिस्सा सी मलेर कोटला पैपसु जो टोटल आठ्रे आसता अंबियां सी के भी तुसी कि याद रख सकते ओं इंपोर्टन कोशन है क्लियर जी मलेर कोटले दे जीले नू तिन तसिला गिद्थी कि यह ने पहली तसील ता एक तरिकिनल मिलीर कोटला होंद चाया सी 1454 एक अफगानी नवाब सी उन्हें आखे पंजाब दे विच मिलेर कोटला दा जड़ा की फांडेशन किता सी एक उच्छा गल्ला ने जरूर याद रखी हो तेहे उस समय दे कॉंगरस दे सीम कैप्टन अबरिंदर सिंग दे टाइम विच्छ हों चिछ आया से क्लिर होगी जिकल नेक्स अग्य बद्या नेक्स्स कोशन वेरी इंपोर्टेंट नॉट इवन पंजाब एक्जाम सेंटर लेवल तक देख्ञाम जो पुछा जाओंदा ठीक है जी देखो हर साल दे विच्छ जमी साल दे एंड ये दे विच्छ गॉ ठीक है खेलो इंडिया व्र बाल खेल पुरसकार इस तरिक नाल गॉवर्मेंट हर साल जिडिया साल दे एंटे विच्छ अलगलग स्पोर्ट स्वार दिविच्छ अवर्ड ने विच्छ एक अवार्ड मुलाना अब्दुलकलाम अजांद ट्रॉफी ट्रॉफी डिप्ति जा ओवरॉल हर एक सेक्टर देविचे डेवल्पमेंट और मीघूर में अवरहला हर एक सेक्टर देविच इन्ना ने जडिया बदिया प्रफॉर्मेंस किती है इए गिवन फॉर्ट ऑल्राउंडर प्रफॉर्मेंस इन एवरी नीच मिली फिर लगातार दोहजार बीच मिली हुनिस्वार दोहजार इंडिया दे विच्छ सब तो ज्यादा मुलाना अब्दुल क्लामजार ट्रॉफी एजे ओवरोल डिवेल्पमेंट और प्रफॉर्मेंस इंदा स्पोर्स उन्दा बेसिद उनिवस्टी एंड कॉलेज सब मजावी इनिवस्टी दे जड़े वाइस चांसलर ने उन्हादा नाम है राज कुमार यह भी आपको याद रख रहें ठीक है यहाँ पर आप देख सकते हैं यह अच्छल में ट्रॉफी है यह वो ट्रॉफी है जो दी जाती है 1956 से यह ट्रॉफी शुरू हुई थी उनिसोच पंजाच बुलाना अब्दुल क्लामजार ट्रॉफी शुरू हुई सी डीटेल च पढ़ना चान्नियों भी किन्ना पैसा जित्ता जानदा है की की जित्ता जानदा है तुसी यह नूँ वीडियो नूँ पॉस्ट करके आ सारा पर सकति हुआ नेक्स अगे वाथियां तो नैशनल स्पोर्ट्स अवार दे विच्छ सब्तो वड़ा अवार मेजर ध्यांचंद खेल रतन अवार फुनियदा नाम चेंज किता है पहला राजीब गांदी खेल रतन वार नाम बदल के मेजर ध्यांचंद खेल रतन वार करता जिनने भी इंडिया दे विच्छ स्पोर्ट्स अवार दिते जानने साल ध्यांटे च्छ उचों सब्तो बड़ा है जड़ी बंद्या नूं मेजर ध्यांचंद खेल रतन वार मिले है उनना दा नाम ते केड़ी फील्ड च मिले है तुसी यार दखने है नीरत चोप्रा जिना अंतिल नू पैरा एथलीट ने है ठीक है पैर ओलंफिक्स ते बीचे इननने परफॉर्म किता है ओके उसी तरीके दिना मिथाली राज वेरी इंपोर्टन इननूं क्रिकेट दे विच मिले है एंडियन क्रिकेट टीम दी केपटन ने इक फॉर मेर्ट दी इंडियन किरकेट इसवार ओलम्टिक्स दे विचे ब्रॉंज मेंडल जता है ठीक है इनना दा फील्ड इनना दा नाम जुरूर याद रख लियो सब तो नीरत चोपड़ा रवी कुमार लॉवलीना सिर्जेश मर्प्रि सिंग सुनेल छत्री मिठाली राजने यह सात्य आने ता तुसी पक्का याद रखियो नेक्स अग्यवाद दिया साहित्य अकेडमी अवाड दो हजारी की वेरी इंपॉर्टेंट आज के सबसे बड़े कोशनों में से एक साहित्य अकेडमी अवाड जो है लगबग चोविस भाषाओं में लिखने वाले लोगों को दिया जाता है चोविस में से बाइस भाषाओं वो है जो भारत्य सविदान के आठवे शडियूल यानि की आठवी अनुसुच्ची में दर्ज है बाइस भाषाओं प्लस तेईस्वी भाषा है इंग्लिश इंग्लिश हमारी जो है कॉंसिटूशनल लेंग्वेज नहीं है और चोविस भा इस तरीके से टोटल बाइस भाषाओं को हमारे सविदान के आठवे शडियूल के अंदर जगा दी गई है और दो भाषाएं जिनको आठवे शडियूल के अंदर जगा नहीं दी गई वो भी एड़ करीगी है जैसे कि इंग्लिश और राज्यस्तानी तो साहित्यक एड्मी और जो है टोटल 24 वाषाओं में दिया जाता है अब कोशन यह है कि साहित्यक एड्मी अवार्ड पंजाबी पाशा दे विच्छ दोजार इकी दे विच्छ किनू मिले है लिखन करके ए मिले जी खालिद हुसेन नूँ वेरी वेरी इंपोर्टन कोश्या कर खालिद हुसेन न साहित्यक एडमी अवार्ड सत्य पहली बार है 1904 दे विच्छ दिद्धा गया तेहुन आखरी बार है 2022 वीकी दे विच्छ दिद्धा गया क्लियर होगी जी वेरी वेरी इंपोर्टन कोशन एडेनाल याद रख लो भी हिंदीपार्षा देविच 2021 दिद्धा गया ठीक है जि पाशादे विच खाली दूसा है हिंदी पाशादे विच दिता गया दया प्रकाश सीना नू उनने करनाटक लिए समराथ अशोग क्लियर एगल भी तुसी याद रखनी है ठीक है जी आई होब तुन्हें सारी गल्ला समझ आ गया हों गया परी वेरी इंपॉर्टेंट नेक्स अग्ये बाद दियां नेक्स्ट आजी हूँ है टॉप दा प्रफॉर्मेंस ऑफ ग्रेडिंग इंडेक्स इंदा स्कूल एड्यूकेशन रिसेंटली नेक्ट ग्रेडिंग इंडेक्स नाम दा इक आंक्डे आंदे ने इंडेक्स किंडेक आंक्डे जीदे तहते दस्था इंदे बिच्ट बदिया प्रफॉर्म कर रहे है तहुं जिड़ा ग्रेडिंग इंडेक्स प्रफॉर्मेंस है इनदी या बाई दा मनिस्ट्री ओफ एजुकेशन भारत के शिक्षा मंत्रालिया के दोरा मनिस्ट्री ओफ एजुकेशन के दोरा दिया जाता है और 2020-21 का ग्रे पुरे तुसी डीटेल पूरी देख सकते हो पहला कोशन परफॉर्मेंस ग्रेडिंग इंडेक्स की देनाल जुड़े एजुकेशन देनाल जुड़े है इस साल केडी स्टेट ने नंबर वन रैंक प्रापत किता है पंजाब ने नंबर टू ते रहे है तामिल नाडू नंबर थी थे थोड़े को ले रहा केरला क्लियर है जी एगल भी याद रखनी है तोटल हजार पैरा मीटर्स दे विच्चो पंजाब दे 929 मार्क्स ने बस याद रख लियो क्लियर नेक्स्ट अगे बाद दियां जी है अगें इंपोर्टेंट नूँ लेके नियूज है पारतरी पहली स्टेट केड़ी बनी है जीने कोवेक्स एलाइंस नूँ जुआइं किता है कोवेक्स एलाइंस किया है एक तरिक्के नाल कोवीड देना लड़नवास्ते अलग अलग देशा दे जिड़े मेडिकल इंटलेक्चुल लोग ने उनना दा कठा एक ग्रूप है ताकि कोविड नू टैकल किता जा सके वो दा नाम रखा क्या कोवेक्स जीरे विच देखो यूनिसेफ भी अंद है वर्ल्ड हेल्थ और्गनाइजेशन भी अंद है जीए वी नाम दिक संस्ता इंटरनेशन बहुत इंपोर्टेंट है इस सारे अंदेरे पार्च दा पहला राज जिनने कोवेक्स एलाइन से जोईन किता है एदा में फाइदा किया है कि जड़े साधे प टीका करन दे विच पुंचान दे विच हेल्प करना कि सब तो बरियात रिक्के नाल सस्ते तो सस्ते रेड़ते ओना नूं कोविड दा टीका मिल सके पहली स्टेट बनी है इंडिया जिनने कोवेक्स एलाइंस जोईन किता है डैट इस यॉर पंजाब वेरी वेरी कि बॉलीवूड एक्टर ने सॉनु सूध नूं भ्रैंड at Marte BET किता सी मगाट अपॉंट किता सी कोविड- Aph live स्टेंट अपाट मैंचन तोर थिलेक्षेय давайте छेट रहूगा ठीक है पंजाव इलेक्षिंट टीपार्टमेंट रचि ए पंजाब आहिए अग्र संहले आइक सोद घुनिया सिरेए ऑपीस सप् Clerkल गी तो आपास मेरी साथू कांग कंगरस वल्लिएं मोक्गे तो चुनाव रही है कांगरस वल्ली यू मोगे तो एल्यक्षण लड़ रही है ता जह थोड़ी का अर्दी फैमली दा कोई बंदा किसी पर्टिकुलर पार्टी तो एल्यक्षण लड़ूगा तो तुसी फेर नहीं हो सकते यानि कि तुसी मतलब एक क्रिकि याद रख्यों पंजाब गोवर्मेंट ने इस तो इलावा अनौंस कितना सी कि यो पंद्रा सो रुपए पर महिना देंगे और ना चिल्डरन्स नू जेड़े की और फन ने और फन यानि की जेड़े की मतलब एक तरीक्य दे नाल जीना दे पेरेंट्स नहीं है गे जड़े औ कोविड़ नाइंटीन ठीक है जी ड्यू टू कोविड़ नाइंटीन और फन चिल्डरन्स नू पंद्रा सोर पर महिना देंदी अनौसमेंट कि तीसी किने पंजाब स्टेट गोवर्मेंट में ठीक है जी नेक्स्ट ते चलो इदेनाल इक न्यूस हो रैड कर लो डिसेंटली जील आगरा यानि कि विशव बैंक प्लस एशेन इंफ्रास्ट्रुटर्चर इंवेस्टमेंट के लून करिया जीदा करां लगबग 2,190 क्रोड रुपे दा लोन अप्रूवड किता है क्यों किता है ताकि अब दा जड़ा कैनाल बेस्ड कैनाल बेस्ड ड्रिंकिंग वॉटर इस रंगा बना सके लोका दे करकर तक पी नाला पानी पहुंचा सके इस करके वर्ड बैंक ते एशियन इंफ्रास्ट् इकी सो नबे क्रोड रुपे दा लोन है जी डा को हो सेंशन किता है याद रखियो नेक्स्ट अगे चाल दें जी अगला कोर्शन है जी तो अडे को लें वेर विल दा फस्ट डॉग पार्क ऑफ नौर्थ इंडिया उत्तर पार्क दा पहला डॉग पार्क कित्थे उपन होया है याद रखियो देखो डॉग पार्क है जी में औरे डॉग जेने में दान चे खेर देने उनना वस्टे थोड़ी बहुत स्पोर्स एक्टिविटीज हुन दिया ने जिते हो चिल मार साथ देने या डॉग दा महौल हुन दा सारे डोग कठे हो जाने नॉर्थ इंडिया दा पहला डॉग पार्क खुले है पंजाबी रास्ता में चंडिगर देविच एक सो ती परसेंट पका पर चानाला कोशन है जरूर याद रखियो दा फर्स्ट डॉग पार्क इन इंडिया इस ओपन इन चंडिगर वेरी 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 इंपॉर्टेंट कोशन पार्क दा सोरी तो नॉर्थ इंडिया पहला मेलों किटे किखें इंडिया पहला मिलों जर्मैडी रिसर्च कर रहें है कई न्यूज पेपर चेंडिया पहला नीउस लिख्या वहें और पहला डॉग पार्क टिथे ओपन पुट्ञ नेक्स कोश्च्ण अगला कोशन है जी देखो हाल ही दे विच एक वाच लॉन्च किती इंदेगी एश्ग कर देया माल लो तुसी अध्य कर तो चले कर तो चले कर तो चले तुसी कोई तरिके नालनासिस करूगी कि तुसी कार्टो लेकि आपडी डेस्टिनेशन दे विच्छ किन्ना कार्बन इजक्ट किता है किन्ना कार्बन चड़ी है इस तरिके दी कार्बन वाच लाँच करना ली पहली केंदरी शाषित-प्रदेश यूनिन टेरिट्री बने है कौन अगें चंडिगड़ बने हैं चंडिगड़ विकेम दा फर्स्ट यूनिन टेरिट्री इन इंडिया तु लॉंच कार्बन वाच ए मुबाइल अप्लिकेशन टु एसस दा कार्बन फूट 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 फूरिंट ऑफ इंडिविच्छ इक त्रिके दी कार्बन वाच मुबाइल अ इंडिया मुबाइल एप्लिकेशन दे रूपच भी आंदिया यह संवे पजा चाल रहा है इंडिविजल दा मतलब जेड़ा बंदा अब्दे कर तो लेके देशन तक जा रहे है ओने किन्ना कार्बन इजैक्ट किता है किन्ना कार्बन चड़्ड है कि अगली बार हो कार्बन नुक्ता अंच हर्प कर सके पहली यूनि टरिटरी जी नहीं लांच किती है यह चंडिगर नेक्स्ट नेक्स्ट कोशन है जी फर्स्ट इंप्यूट क्लीनिक इंप्यूट किंद है जद किसे बंदेरा हथ वग्यारा टुट जान दे या बंदेरे किसे श्रीदा हिस्सा अपा अपडेत रिक के नाल बनेया होया इंप्यूट क्लीनिक पहला इंडिया दा इंप्यूट क्लीनिक लांच होया है कित्थे चंडिगर दे वीचे चंडिगर दा हॉस्पिटल है पीजिए पोस्ट ग्रैजुएशन इंसीडूट अफ मेडिकल एंड रिसर्च एडूकेशन इंडिया दा पहला इंप्यूट क्लीनिक लांच किता है सुपर इंपोर्टेंट कोशन नेक्स्ट अगला कोशन है जी रिसेंटली वर्ल्ट बैंक ने टे एशन इंफ्रस्रेश्चर बैंक ने उन्हीं में दासका चुक्या तिन सो मिलियन दा लोन अप्रूव्ड किता है केड जड़ा ड्रिंकिंग वाटर है उन्हों लोका दे कर तक पहुंचा आया जा सके इन्हीं में दिन आले वीडियो बन दिया लगबग दो हफ्त लाग देने उन्हों बना आंच रिसर्च करेंच लगबग बी तो पच्ची वेबसाइट पढ़नी पहन दिया ने बारा तो तेरा इफिलिंग पोर्टल है जड़ा एहें इंकम टेक्स वास्ते लॉंच किता गया है फोर दा इंकम टेक्स वास्ते लॉंच किता गया है ताकि तुसी ऑनलाइं कर बैके आप दी रिटर्न जेडिया उन्हों फिल कर सको इंकम टेक्स रिटर्न पर सको ठीक है जी यह लॉंच कित फांडेशन स्टोन ऑफ जलिया वाला बाग सेंचरी मेमोरियल पार्क लेड ठीक है जलिया वाला बाग सेंचरी मेमोरियल सेंचरी मतलब जिनू सो साल हो गी हो उनी रिसेंटली 13 अपरल जलिया वाला बाग सेंचरी मेंटाव सेंचरी में जलिया वाला बाग सेंचरी में अपरल प्रवाग दिकतना होई सी ता जे तुसी देखो 13 अप्रल 2021 लगबग 102 साल गिरा बना या ऐसी जलिया वाले भाग दी ओदी यादगार दे विच असी एक जलिया वाला भाग मेमोरियल जड़ा है ओ बनान जा रहे हैं इत्थे बनान जा रहे हैं असी बनान जा रहे हैं अम्री सर दे अंदर जलिया वाले भाग दिकत नाच जड़ा डी सी रिकॉर्ड है ओफिशिल कहनद है कि 440 पिपल मरे सी मरेता जादा होंगे बारा सो दे करीब जेड़े मंदे सी डे डाइड वांडर वहुंडड यानुकी जख्मी होए सी चार सो चाली लोग मरे सी बारा सो दे करीब जड़े लोग सी जख्मी होए थी सी ठीक है कोई पहला मेमोरियल नहीं है इस तो पहला सी इक जोड बना चुक्ता कि जरा नाम है जलियावाला बाग मेमोरियल भी तुसी यांद रखने लिए बने सी नाइंटिन फिफिफ्टी वन जिए के पहला सी पहुना सी दूसरा मेमोरियल बना रहे हैं सेके दोनों कित्रे ने अम्री सर देंद यह भी तुसी याद रखने हैं जलिया वाले पास दी कटनाल जूड़े हुए कुछ स्टैक्टिक जी करें कोशन इस कटनात वार महात्मा गांदी ने अब दी केसरी आए हिंद दा जड़ा मैडल सी हिन्दी जड़ी उपादी सिन्टर्न करता है ब्रिटेन गॉवर्मेंट दौर से उन्नु डिटन करता सी मात्मा गांदी ने इसुलाब रवींdar नाहकर ने इसकरना तो बाद आप दी जड़ी नाइट वीड किचम ऑलाले बहुत रटी उपादी ए बुणी से इन द्यार नाइट्ड शिप दिर्विपा भी अननुवी रिटर्ण करता से अंग्रेज़्जा वलियो उस कोशेंदा नाम से हंटर संग हंटर पुक अनाम है जलिया वाले बाग है जुनप chor जीदे बिच कुछ एजी गल्ला रसी की ने जेडिया शाय नॉर्मल लोग का नों नहीं पता हों दिया नेक्स्ट अग्जे बाद देखे है नेक्स्ट अजी कि पंजाव गॉर्मेंट ने ईनॉंस गता है कि ओहोई हो रीनेम करण जा रही है मिंदल्ओं होकी इंटरे रॉड्डो चैडिय मोह इंटर्नेशनल होकी स्टेडियम और रीनेंग जा रही है महाली इंटरनेशनल होकी स्वीडिया में जबह से झार्ilipp के रेनाम बदल के केड़े 허की खेलाडी नाम हे रखे जा रहे है रखे जा रहे है तुछ नहीं थे नावते रख्या जा रहे हैं वलभीर सिंग दोसांज जेड़े ने थ्री टाइम्स ओलंपियंज ने तिन वार इनने ओलंपिक्स देविच उस टीम दा हिस्सा सी जिनना ने ओलंपिक्स फोकी देविच मैडल जित्या एवी गल तुसी याद रखनी है उचलें पुछने जरूर याद रखी हो यह सारियां गला नेक्स्ट इस तो इलावा जी हो ता कुछ नी तुसी याद रखना है नेक्स्ट अगे बादिया जी ही सब्सक्राइब केटन उफ दा इंडियन तीम दूरिंग अलंस्की 1952 आज दा केटन दूरिंग दा मैलबॉन 1956 सब्सक्राइब दा मैनेचर ओफ 1970 वर्ल्ड कप विनिंग इंडियन होकी अवार्ड ठीक है इंडियन होकी उन्हें नहीं केड़ी केड़ी अवार्ड दित्ते गए नहीं पदमशिरी अवार्ड भी दिता गये 1957 विच गौवर्मेंट पंजाब ने इनननू ओनर किता है महाराजा रंजी सिंग अवार्ड जिड़ा कि स्पैशली स्पोर्ट्स देखेतर चाहिता है महाराजा रंजी सिंग दे जड़े पहले रिसेप्शनिस्ट सी ओसी परगर सिंग यह जिकाल एजुकेशन मिस्टर बने होई होकी दे प्लियर ने परगर सिंग याद रखी ओग यह भी जानगे हर मीन एवरी मंथ ताके उन्हारी हैल्थ दा इशू ना आवे एह स्कीम जेड़ी है केड़ी स्टेट द्वारा लॉंच किती गी है पंजाब द्वारा विच ओग दा फॉलिंग स्टेट है रिसेंटली लॉंच पुरान स्कीम तो डिस्ट्रिब्यूट सेनेटरी पै इस स्कीम चलाई है कि ने पंजाब गॉर्मेंड एमाइक क्लियर थी नेस्ट अगे बार दिया है दा एशिया यूनिवस्टी रैंकिंग दो हजार एक सूपर इंपॉर्टेट एक रैंकिंग जी जड़ी एशिया महादीब दे अंदर एशिया महादीब दे अंदर लगबग पंजाब अमझा देशांने उन्ना दियाँ सब्तों बद्य जड़ी यूनिवस्टी उन्दियाने यू हda 2021 दी एशिया यूनिवस्टी रही है चाइना दी द Przy 에नशन यूनिवस्टी आफ सिंगा पूर सिंगापुर जी एफ इंडिया जी ऊone पर प्जाब जब्वथ ही तवर किन्वा रहंक है कि सी लाइंड लेख से इंडिया से नमबं इंडिया सित्वी पहले दुमें इंसिटूट ओसऑइंस बेंगलार ठीक है जी टे इंडिया जो दूज्य नंबर ते या एश आपकांच में नंबर ते रही है आई-ई-ई-टी रहुय बहुत गजब का काम कर रहा है आई-ए-टी रॉपपड जहांकि से कल्टी स्टूरेंस बहुत यह बढ़ी आ काम कर रहे हैं आघे यह पर फेस्टे कोशन हमने हैं तो को शिन क्या बन जाएगा according to the Asia University ranking 2020 which of the following University of Punjab is second in India that is your Indian Institute of Technology Ropad आजी रूपनगर भी कहन देने next अगल यह जी कोशन शुरू होगे IIT रोपड़ दे उत्ते लिटे ने वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ने केंदा जी की ने रिसेंटली आयोटी काइंड ना मतलब इंटरनेट ओवर तींग इंटरनेट ओवर तींग लॉंच केता पहला ताई दो इस्टाच तोड़ लो एक हैं गांब दूसरा मतलब है एंबी की हुंदा है एंबी करूड वड़ा इंगलिज दा मतलब हुंदा है डबल डबल जी में मालो हर इक बंदाब आप दा इक हाथ है जड़ा सो परसेंट चंगी तरह इस्तमाल कर सब्सक्राइब या था तुसी सज्जे ना लिख दियों या खब्बे ना सेम लिख साग दियों तो गदा मतलब है एंबी उत्थे एंबी शब्द इस्तमाल हुंदा है जिते दोन्यों चीज्जा दा कम हो वेकुई उन पूरेक टैग है टैग दा कम किया एंबी टैग दा ए असल दे विच एक तरिक्के दा टैंपरेचर रिकॉडर है उन मानने के चल लो कोल्ड चेंद अंदर थंडे ठंडे फ्रिज्जा दे अंदर रखके असी कोई फूड पर जया पंजाब तो मन के चलो असी पर इस तामिल आटो ठीक है फूड जर पंजाब चल के तामिलाटो पहुंचिया कि यो खान योग रहा कि ओधा टैंपरेचर मिंटेंड रहा अगया होगा उस फ्रिजदे अंदर तास अननू तुसी उस फ्रिज्जन चाके दूनिया दे येडे मर जी कोने ते लाजो तुसी इंटरमेट रही किसे एक खास था थे भैठके उस फ्रिजदे अंदर टैंपरेचर जहां चा सब्सक्राइब भी किन यो चीज खान जोग रह है यह बनाया जी आई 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 टी रोप पढ़ने ठीके अब दे तरिक्के दा पहला है आयोटी दी फुल फॉर्म हुं दिया internet over things that records the real-time temperature during the transportation of the perishable products example vaccine food ठीके जी body organ etc it help us to tell whether the product after the transport is fit to use or not इसानों दस्तर्च मदद करता है कि ट्रांस्पोर्ट तो बात जड़ा पड़क्त है की हो इस्तमाल करन जोग है या नहीं है इस तो इलावा आई टी रोपर ने एक होर बनाया इंडिया दा पहला हैं इंडिया फस्त पार तरे पीचे पहली बार एक ट्रिके भी मशीन बनाई है जिनुए जीवन वाईउ मशीन के चीज़्टे नाल की कर दिया प्रेशर मिंटेंड कर दिया जड़ा सी औक्सिजन सिलेंडर लाने है जड़ा सी कोई मास्क लाना बोड़ी दिय अंदर ताउ की दे ठूर कम कर देप्रेशर टाइक तरिके नाल जा जीवन भायू मशीन के द्वारा बना इगी या आयाटी रूप आ गया जी वाई अे लोफ बडेव हं इभल डिवाईस इवाइस जीवन वाई Focus चुर्ष्ट लिडी अचान essay दे ट्युंदить चाहिए बंदो can देनी है बिज़ी की एक मशीन होगी ज identity which ऑग अचि चाहिए परश्र की जरी श्री जाकर पैस्व नू बंदेरी बॉडी चे पहुंचा हुगा जे बिजली ना हो बे फेर जीवन वायू एक त्रीक के दी मशीन है जीडी बीना एलेक्टरसीटी तो प्रेशर क्रियेट कर दी है ठीक है मैनुली ते जीदनाल असी जीडे मरीज ने होना थी हल्प कर सर भी है ये भी आई आई जी रोपड़ द्वारा बनाया गया ठीक है जी बहुत बदी है उन्हें डिवाइस की करता है ऑक्सीजन दी वेस्ट नू दोग रहे थो नू पदाए भी दोजार बी उन्नी भी देविचे जर करोना ने महामारी फेमंको फैलेया लोग का नो ऑक्सीजन दे स्लेंडर में मिल मास्क लग लग गया है बाल यह उसा लेंडा ऐक वरी हो साथ चट ने ठीक है वन जरो साल लेंडा है फिर तो अक्सीजन और यह एंदर जा रही है जारो साथ चड़ा इस समय जी ऑच सिब्स में वेस्ट हो रही है मशीन ता पदी लगाता रों ऑक्सीजन चड़ी जा रही है ज़र वो साल होगा मशीन ने जड़ी ऑक्सीजन छड़ी होता हो लागा ज़र वो साथ चड़ूगा ओद ऑक्सीजन की वेस्ट त्या एमलेक्स इक त्रिक्के दा इंस्टूमेंट है कि जर बंदा साथ चड़ूगा अटोमेटिकली मशीन दे सेंसर नूँ पदा चल जूगा कि बंदा साथ चड़ रहा है लेनी रहा ताहों पिच्छो ऑक्सीजन दी सप्लाई नू या ता बंद कर दूगी या की कर दूगी कटा दूगी जिननल ऑक्सीजन दी वेस्ट हाट जो ए जिड़ा एमलेक्स है यह भी इक तरिक्ये नाल आयाटी रूपड नहीं बनाया है एक डिवाइस है जो ऑक्सीजन सप्लाई की वेस्टेज को रोकेगा मीट बाइदा आयाटी लोग पर नेक्स्ट पंजाब ने हाल ही दे विच्छ ओनलाइन पेइमेंट सिस्टम शुरू किता है टाकि पानी दे बिल पड करेंग जाटन पर्टनर करके पंजाब जल सप्लाई में ने ओनलाइन बिल दा मेंक भाइपल शुरू की तो किती है पंजाब दे जल सब्लय दिपार्टमेंट ने खडैसी मैं कि ठीक है जी साथ अलाइन पेइमेंट ओफ वाटर बिल स्टार्ट कर ई है नेक्स्ट एक स्कीम हैं जी मेरा कम मेरा मान स्कीम ए पंजाब देविच यह लॉंच किती कि यह जड़ा पंजाब्दा नोज़वान है यूथ है अनेपूलाइड बेरोजगार है ओन्नुं स्किल्स देन वास्ते थी चीक है नेपूलाइड यूथ्स देन वास्ते इस्तमाल शुरू किता गया इने वारे पाड़ लेने उस्सान दे मुखवंतरी कैप्टर अमिंदर सिंग वल्लो मेरा कम मेरा मान स्कीम शुरू करनू हरी चंडी बेरुजगारा नोजवानानू मुफ्त हुनर सिखलाई रही रोजगार दे योग बनाओं दे मिलेगी म होगा जेड़े बंदयनों लित्ता जाओ उननों हर मीने पच्ची सुर के मिलुगा एक साल दी है ट्रेनिंग है ताकि उननों ट्रे कम दे योग बनाया जा सके नेक्स्ट नीतिया योग हेल्थ इंडेक्स दोहजारी की सूपर इंपॉर्टन नीतिया योग एक नॉन ट्रांस्फोर्मेशन ओफ इंडिया ठीक है जी नीतिया योग के जो हैड होते हैं चेर्मेन वो खुद देश के प्रदानमंत्री होते हैं अब नीतिया योग ने 2021 में हेल्थ इंडेक्स जारी किया है कि वही केड़ी स्टेट में सेहत देविच्च आप दे लोग का दात्यान बढ़िया रखे है है लार्जर स्टेट स्मॉलर स्टेट यूटी बड़े राज्य चोटे राज्य ते केंद्री शाशित परदेश बड़े राज्य देविचे नंबर वांचे रहा केला नंबर टू चामिला डू नंबर ती चेल गणा यानि की साउथ आले रहे हैं चोटे राज्य देविचे मिज्वारम त्रीपूरा सिक्का छोड़े राज्य देविचे सारे नौर्थ इस टाले रहें लेकिन जे गल करिये यूटी जी केंद्री शाशिर परदेश देविचे रैंक बांते रहे है दमनेंड द्यू दादरन नगरह वेली ठीक है ठीक है जी ठीक है रैंक पराप्रित किता है यूटीज दी काटगरी वैचे सेकिंड रैंक बापः किता है नेक्स्ट अ मैं है यह इंपोर्टेंट पोशेशन है फॉर्मर इंडियन वूमेन वॉल्यवाल केप्टन वॉल्यवाल थो नूपाथा हून ने कला के खेल देने ठीक है फाजरी इंड पार्त दे लेजन्ड जड़े स्प्रिंटर नहीं की दोडाक ने मिल्खा सिंग जी दे वाइफ सी उनना अब दी वाइफ दी डित तो बाद कुछ ताइम बाद मिल्खा सिंग जी भी मौठ होगी सी ता फॉर्मर इंडियन वुमेन वॉमेन वॉलीबॉल कैप्टन निर्मलकॉर पास्ट अवे कोशन होगा कि हाल ही दे विच्च निर्मलकॉर दी मृत्ति हुई है वो केड़ी गेम नाल जुड़े हुए सी वह लीवाल देना वुमेन टीप कैप्टन हूँ इस दा वाइफ ऑफ स्प्रिंटर स्प्रिंटर बोल देने दोडाक नो ठीक है जिए सर लेजंड मिल्का सिंग पास्ट अवे डिव टू कोविट नाइंटीन कॉंप्लिकेशन एक महली पंजाब नेक्स्ट अगला पोश्चन है जी हूँ लॉंच ऑ स्पैशल मुबाइल एप खेड़ो पंजाब इन जून दो हजारी पंजाब सरकार वलियों तो नुमें दसना चानना कैप जिदा नाम की नहीं टेमिडे लॉंच करें इस आप मणूफर्स यूट मिल्स्टर न जिना अंग्राना गुर्मित शिंग नियुद्ष नि आइव कि पंजाब मुबाइल एप खिड़ो पंजाब एप इन जून दोजार इकी पंजाब स्पोर्स एंड यूथ सर्विस मिनिस्टर राना गुर्मीत सोड़ी नेक्स्ट एक कोशन डवल स्टार मार लो बहुत ज्यादा बार है पंजाब च रिपीट हुए पिछले कुछ जामाचा केडी स्टे इसके तूदा स्टेट से गौवर्मेंट से डारेक्टरी इसकें बी सिंक्रोनाइज डा विद स्मार्ट फोन विद एक ट्लिक फे बटार नोगा ने श्टी डिपाडमेंट अब दी मुबाइल हरिक डिपाडमेंट आप दे वर्क करना ले बंदिया दे फोन नमबर नहीं ता सारे डिपार्टमेंट आदा डाट हर एक स्कीम बारे दस्टे आजाओ हर इक बंदा जड़ा उत्थे जवाब देही है ओदा फोर नंबर हूँ कंप्लीट इस्त्रिक के दी मुबाइल एप पंजाब गॉर्मेंट ने लॉंच किती है सुपर इंपॉर्टेंट कोशन डीजी नेस्ट एंड गुड़ वर्क नेस्ट केंदा जी केड़ी स्टेट दी कैबिनेट ने मंत्री मंडल ने लाल लकीर नाम धी जेड़ी है एक मोहिम शुरू किती है ओ है विलेज लाल लकीर की है उन मानलो पराने टाइम देविच लोग उननों 100 साल होगे रहेंदे हुए 65 साल ताम हो जांदे है ना ते उनना दे पुर्खे भी रहेंदे सी पीड़ी दर पीड़ी लोग पंजाब दे विच रही गे उनना को ले किसे भी चीज दे कोई पर्मानेंट कागज नहीं है यह जमीन सदी है ठीक है पर वो जमीन जे फिड़ी किसी जमीन ते रहें निए क्षिती कर रहा है को छोटा किसा नहीं परिवार रहे है उन्नों कागज बना के देते पैने जमीन ते जमीन मिश रहें लाल लकीर बोल बहुंधुड है इच पढ़ भी सब्सक्ण्स पीपल हुव हाग यवज उसिग विलेज लेंड पावर टू मोनेटाइज प्रॉपर्टी राइड्स अंटर दा मिशन लाल की केंदा जेड़े पिंदा चलोक रह रहे ने बहुत लंबे समय तो उन्हानों उन्हारी जमीन दाधिकार देता भी रखो क्यों रखो जे उन्हारी जमीन देकार साथ होंगे पर्मानेंट ओ कागज स्थाथ हो जमीन थोड़ी हों आज चकक कागज जमीन बेच के चाहिए तो उसी पैसे ले लो जह जमीन बेच के बैंक तो लून ले लंगे ऑन दे मोनेटाइज कार दिती गई प्रापती ठीक है जी नैस्ट आगे चाल देंगे तो दोहजार एक्की हो जिरे बीच इंडिया बुरी तरिके नाल हा रहे है इंटरनेशनल किरकर कंट्रोल में से टीटवन्टी वर्ल्ड कप दोहजार एक्की है एदे उत्ते दस कोश्चन में लेके आया है पक्का पुछांगे पहला होस्ट मतलब ICC में टीटवन्टी वर्ल्ड टोटल सोला टीम माने एरे विचे पार्टी स्पेड किता है टीटवन्टी क्रिकट वर्ल्ड कप दी यडि स्टें साल दी टीम वीनर है ऑस्ट्रेलिया दुज्जे नंबर ते रही है न्यूजिलैंड यानि की फाइनल च अस्ट्रेलिया थे न्यूजिलैंड पहुंचे सी तो ज्यादा विकेड लिते ने खस रंगा ने वंकनाडू हंस रंगा शिलंका देने प्लेयर ऑफ दा सीरीज दा वाड दिता है प्लेयर ऑफ दा सीरीज मतलब जिने पूरी सीरीज दे विच सब तो बरिया परफॉर्मेंस दिटी डैविड वार्नर ने ठीक है जड़ा फाइ विडियो मिलोगी ओभी देख लिए नेक्स्ट पूरे साल दे विच जड़े लोग का दी मृत्ती हुई है पास्ट में जड़ी कोई बंदा मर्दा जी उच्छा जांदा है बंदा केडी फील्ड चुसी जी में की बलबीर सिंग सीनियर बलबीर सिंग जूनियर दी मौत हो गई है इंडियन फॉर्मर वॉलीबॉल टीम दी कैप्टन सी नेक्स्ट मान कोर वेरी वेरी इंपोर्टन बहुत एज एज जड़ेडी सी कमहिला सी पते आले दी ठीक है जी बाचो है चंडिगडबी शिफ्ट हो गए ने इस स्प्रिंटर सी दोडाक सी दोडाक सी दोडाक स्प्रिंटर ने पदम अवाडी ने जम्मू और कश्मीर दे गवर्नर रहे चुके ने जगमोहन मलोत्रा इन्ना जनम जड़े पंजाब चोया सी ताहे इंपोर्ट है इस तो इलाबा आरल भाटिया कॉंगरस दे सीनियर लीडर रहे ने फॉर्मर गवर्नर रहे ने केरला दे बिहार दे इन्ना दी मृत्ति होगी इन्हेरा जनम नाइंटीन फॉर्टी सेवन तो पहला ला जड़ा पंजाब सी ओदे विच्छ होया सी ताहे कुछ लोग ने जड़े दोहजार एक्की दे विचे डारेक्टली और इंडारेक्ली पंजाब ना रिलेट कर दे नहीं ते नह पूरे एशिया दे विचे बुद्धतरम दाइक खंबा मनने गए ने अग्गू मनने गए दलाई लाम्मा ठीक है जी बाए मैनी हैपी एक्सिदेंट ए बुक लिखी है जी इंडिया दे फॉर्मर वाइस प्रेजिडेंट मोहम्मद हामिद अंसारी द्वारा सुपर इंपॉ प्रेजिडेंट मोहम्मद हामिद अंसारी फॉर्मर वाइस प्रेजिडेंट इंडिया अन्फिनिश्ट वाइदा प्रहिंक का छोप्रा जोंस क्लियर जी नेक्स्ट बजट पंजाब का शुरू करने से पहले आपको बजट के कुछ इतिहास की चीजे पता होनी चाहिए हिस् मैं ये बजट पेश किया था एक ब्रिटिश र्स के द्वारा जेम्स विलसन के द्वारा तो पहला कोशन इंडिया के अंदर जो फस्ट बजट था वो किस ने पेश किया जेम्स विलसन के द्वारा इसे प्रेजेंट किया गया था ओन 18th February 1869 एक बात मेरी ध्यान से समझिए प्यारे बच्चों कि जो बजट होता है वो दो तरीके का होता है एक बजट वो होता है जो स्टेट गौवर्मेंट पेश करती है और एक बजट वो होता है जो केंदर सरकार यानि कि सेंटर गौवर्मेंट के द्वारा पेश किया जाता है जो ब budget कहा जाता है क्या कहा जाता है state budget कहा जाता है दूसी चीज बजट नाम का शब्द भारत के सविधान के अंदर नहीं है there is no word used in Indian constitution similar to budget budget नाम के किसी भी शब्द का इस्तमाल भारत के सविधान के अंदर नहीं है अगर budget को represent करना है तो उसके लिए शब्द इस्तमाल किया गया है annual financial statement यह याद रखिए पहला question का याद रखेंगे कि इंडिया में सबसे पहली बार budget किसने पेश किया जेम्स विल्सन ने on February 18, 1869 को clear budget दो तरीके का होता है पहला budget जो center government पेश करती है उसे union budget कहते है और जो budget state government page करती है उसे हम लोग state budget कहते हैं clear होगी बात budget नाम के शब्द का इस्तमाल भारत के constitution में नहीं है budget को लिखने के लिए बारते सभिधान में एक शब्द इस्तमाल किया गया है जिसका नाम है annual financial statement तो इसका मतलब अगर हमने union budget को रीप्रेजेंट करना है तो हम लिखेंगे annual financial statement of union और अगर हमने state budget को present करना है तो हम लिखेंगे annual financial statement for the state Am I clear union budget यान की center government का जो budget है जिसे हम annual financial statement of union बोलते हैं वो भारते सभिधान के article 112 में आथी है और annual financial statement for the state जिसे हम लोग state budget बोलते हैं वो भारतिय सविधान के article 202 के अंदर आती है तो अगला question कि जो पंजाब का state budget है वो Indian constitution के किस article के तहट present किया गया है article 202 के तहट very very important next question भारत के अंदर पहला union budget जो था अजाद भारत का पहला union budget present किया था आरके शन्मुकम शैटी ने 26 नवंबर 1947 को उस समय के ये भारत के finance minister थे ये बात याद रखे तो भारत में पहला budget किसने पेश किया James Wilson 18 February 1869 को अजाद भारत के अंदर पहला union budget किसने पेश किया आरके शन्मुकम शैटी ने 1947 के अंदर annual financial statement for the union यानि की union budget जो है article 112 के अंदर आता है annual financial statement for the state यानि की article 202 के अंदर इसका explanation मिलता है अब आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ने से पहले आपको पता होना चाहिए पंजाब की विधान सभा के अंदर head of the authority यानि की presiding officer को उन है ठीक है इस समय पंजाब की विधान सभा के जो speaker है उनका नाम है राना कीपी सिंग और जो honorable deputy speaker है वो है अजैब सिंग पटी इस समय पंजाब के cm है captain अवरिंदर सिंग और पंजाब के जो governor है उनका नाम है वी पी सिंग बधनौर ये राज्यस्थान से आते हैं am I clear तो इन सब को बोलते हैं the presiding officer the presiding officer next okay next year इस साल का जो पंजाब का budget है वो captain government का पांचवा यानि की आखरी budget है उसके बार क्योंकि 2022 के अंदर election होने वाले हैं तो आपको याद रखना है this is the fifth budget presented by the captain government and this is the last budget presented by the captain government उसके बाद 2022 के अंदर new election होंगे फिर से नया cm बनेगा फिर से budget प्रकिरिया शुरू होगी तो इस साल का जो budget है उसका पंजाब का ठीक है जी पहला कोशन तो यहीं बनता है कि what is the total outlay of पंजाब 2021 2022 budget 1.68 lakh crore very important दूसरा next चीज़ आपको कहया रखनी है इस साल के budget ने चार शित्रों के उपर पंजाब के budget में चार शित्रों के उपर सबसे ज़्यादा फोकस किया गया एक फोकस किया गया agriculture यानि की खेती बाड़ी के उपर health यानि की लोगों की सहत के उपर education यानि की शिक्षा के उपर और rural and urban infrastructure यानि की पेंडू ते शहरी खेते दे infrastructure नों विकास करनवास थे चार चीज़ादे होते पंजाब बजट ने पेश किता फोकस किता एग्रिकल्चर हेल्ट एजुकेशन रूरल एंड अर्बन infrastructure यह मेन फोकस रहे इस साल के budget के उपर अब आई देखो मैंने पूरी जो उनकी budget की speech है पंजाब की विदान सवा की website से निकाली है एक एक अक्षर पड़ा है पांच गंटे पड़ने के बाद जो 15 से 20 सबसे important point है उन्हें यहाँ पर निकाला है उसे note करिएगा ठीक है जारातर जो PPSC के paper है जैसे आने वाला कोई भी paper है माली जी तसीलदार है या कभी cooperative bank का paper आएगा ठीक है cooperative inspector का आएगा उसके अंदर यह question बड़े अच्छे से पूछे जाते है या फिर आपके जो अभी और प्रेपर हो सकता है उसमें इसका current फिर का question पूछा जा सकता है next आगे बढ़ते हैं पहली चीज कह याद रखेंगे इस budget के अंदर जो सबसे पहली चीज याद रखनी है जगे आपको शगुन स्कीम भी लिखा मिलेगा एच्छल में यह जो स्कीम ती शगुन यह 2004 तक थी बाद में शगुन स्कीम का नाम बदलके आशिरवाद स्कीम कर दिया गया आशिरवाद स्कीम के तहत जो सरकार लड़कियों की शादी के लिए helping money यानि के एक तरीके से आश 700 रुपए से बढ़ाकर 9400 रुपिस कर दी गई है ठीक है जी तो तीन बाते क्या याद रखेंगे बाई लोगों पहली याद रखेंगे कि जो इस साल का पंजाब का बजट है लगबग एक लाग 68,015 क्रोड रुपए का है और आप याद रखेंगे चार चीजों पर फोकस करता है एग्रिकल्चर, हेल्थ, एजुकेशन, रूरल एंड अर्बन इंफ्रास्चर ओके ओल्ड इज पेंशन साड़े 700 रुपए से बढ़ाकर 1500 रुपए हुई है 21,000 से बढ़ाकर अकोंजा अजार आशिरवा स्कीम के तहट लड़कियों की शादी के लिए हल्पिंग मनी दिया जाएगा फ्रीडम फाइटर की पेंशन पच्छतर सो रुपए से बढ़ाकर 9400 रुपीस कर दी गई है आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट चीज आपने क्या याद 1186 यानि कि लगबग 1186 करोड रुपे का जो किसानों का लोन है उसे वेव आफ करेगी वेव आफ एक तरीके से उसे खतम करेगी और जिससे लगबग 113,000 किसानों को इसका फाइदा पूंचेगा क्या समझाया मैंने कि हमारी गवर्मेंट का कहना है कि लगबग 1186 करोड रु लोन है उसे वेव आफ करेगी एक तरीके से रद करेगी और लगबग 113,000 किसानों को डारेक्टी इसका फाइदा होगा और इसके सेकिंड फेस में इस स्कीम के सेकिंड फेस के अंदर यानि कि दुज्जे चरंदे विच पांसो छब्वी करोड रुपेदा जड़ा लोन है क लोन है जी आगे बढ़ते हैं दो नए मेडिकल कॉलेजिस खोले जाएंगे मेडिकल कॉलेज एंड होस्पिटल खोले जाएंगे एक होगा कपूर्थला के अंदर और एक खोला जाएगा होशारपूर के अंदर टोटल इनके उपर जो है साधे 600 क्रोड रुपे का बजट रखा गया है दो नए मेडिकल कॉलेज एंड होस्पिटल अनौंस किये गए हैं वन इन कपूर्थला सेकिंड वानी होशारपूर अर बसीज हैं उसमें कंप्लीटली फ्री आफ कॉस्ट कर दिया गया है क्योंकि ये बजट जो है वुमेंस डे वाले दिन आया था तो बहुत सारी ऐसी बजट में चीजे लेके आए गई जो वुमेंस के लिए वुमेंस इंपावर्मेंट के लिए महिला शक्ति करन के लिए दूसरा जितने भी हमारे स्टूडेंट्स हैं जो स्टडी कर रहे हैं कॉले जाने वाले गॉर्मेंट कॉलेजिस के अंदर उनका एक आई कार्ड बनता है उनका एक क्या बनता है आई कार्ड जिससे ये पता चलता है कि बच्चा किस कॉलेज का है तो जितने भी उनको अलाव किया जाएगा कि वो फ्री ट्रेवल कर सकते हैं गॉर्मेन्ट के द्वारा चलने वाली बसी इसके यानि कि पबलिक ट्रांसपोर्ड के अंदर जो स्टेट गॉर्मेंट के अंदर है उसमें गॉर्मेंट कॉलेज जाने वाले बच्चों के लिए फ्री ऑफ सो क्रोड रुपे रखा गया है ये आज की इस वीडियो का सबसे बड़ा कोशन है सुपर इंपोर्टन कोशन सो क्रोड रुपे का बजट रखा गया है एक म्यूजियम बनाया जाओगा जिनों सी अजायब कार कहने है कि दे बाबा साइब अंबेटकर डॉक्टर बीयार अंबेटकर के नाम के उपर उनके हिस्ट्री के उपर उनको शर्दानजली के तौर पर ग्यान देने के लिए बच्चों को उनके उपर सो क्रोड रुपे का एक म्यूजियम बनाया जाएगा कपूर सला के अंदर वेरी इंपोर्टेंट कोशन याद रहे बाबासाओ भीमराओं बेटकर जिने फादर ओफ इंडियन कॉंसिट्यूशन भी कहा जाता है ये अजाद भारत के पहले कानून मंत्री यानि की लौ मिनिस्टर थे ये बात भी आपको याद रख रही है ये स्कीम सबसे बड़िया स्कीम है अगें सबसे इंपोर्टेंट कोशन है इस वीडियो का एक नई अंब्रेला प्रोग्राम चलाया गया है अंब्रेला प्रोग्राम का मतलब क्या है वही ध्यान से समझ ना इसाथ Ambre scalar Program होता किया है? देखे, Ambrella Program क्या है? जैसे Agriculture है, क्या Agriculture का मतलब सिरफ पसले भीज़ना और काटना है? Agriculture के साथ बहुत साफे और उद्योग जुड़े हुए है, जैसे मचली पालन उद्योग, जिसको फिश इंडेस्ट्री बोलते है, पॉलिटरी फार्मिंग, मुर्गी पालन उदियोग, ठीक है जी, पशु पालन उदियोग, बहुत सारे ऐसे उदियोग हैं, जो डारेक्टली और इन डारेक्टली एग्रिकल्चर से जुड़े हुए हैं, तो अम्ब्रेला प्रोग्राम का मतलब क्या होता है, कि कम्प्लीट ए K3P, यानि कि काम्याब किसान खुशाल पंजाब, K3P, इसकी अब्रिवेशन ही डारेक्टली पेपर में बनती है, कि रिसेंटली पंजाब गॉर्मेंट ने एग्रिकल्चर के लाइट सेक्टर के लिए एक अम्ब्रेला प्रोग्राम चलाया है, जिसका नाम है काम्याब किसा खुशाल पंजाब, इसके लिए गॉर्मेंट ने अलग से 3780 क्रोड रुपे का बजट रखा है, अगले तीन सालों के लिए, यानि कि गॉर्मेंट इस स्कीम के तहत 3780 क्रोड रुपे खर्च करेगी, एग्रिकल्चर और उसके अलाइट सेक्टर को मजबूती देने के लिए अगले तीन सालों में, और अगर पुछे सिर्फ 2021 का, यानि कि इस साल का जो बजट है, इस स्कीम का वो है, 1140 क्रोड रुपे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, एक सेंटर ऑफ एक्सिलेंसी खोला जाएगा, एक्सिलेंस के मतलब होता है, मॉडरन टेकनोलजी, बेस्ट टेकन ठीक है, एक सेंटर ऑफ मॉडरन टेकनोलजी खोला जाएगा, जो वेजिटेबल्स के उपर रिसर्च करेगा, वेजिटेबल्स के उपर स्टडी करेगा, और ये खोला जाएगा, एर्दा विलेज, गोबिंदगर, जो की डिस्टिक फाजिलका के अंदर है, और इसका जो टो टेबल्स के उपर रिसर्च करेगा, किस तरीके से वेजिटेबल्स को भैतर बनाया जा सकता है, और ये विलेज, गोबिंदगर में उपन होगा, जो की डिस्टिक फाजिलका में है, इसका जो टोटल कोस्ट होगा, वोगा 10 करोड रुपए, एक पोस्ट ग्रेजूएट इंस की वीडियो डाली थी, उसमें डिटेल में समझाया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूगा, अकर देखना चाहो तो वो देख सकते हो, पोस्ट ग्रेजूएट इंसिट्यूट ओफ हॉटी कल्चर, हॉटी कल्चर मतलब फलावर ते फ्रूट दी स्टडी नू कहन देने, हॉटी कल्चर रिसर्च इंसिट्यूट ओफन किता जाओगा, किते अमरी सर, अमरी सर, am I clear, तो रिसेंटली पंजाब गौर्मेंट ने पोस्ट ग्रेजूएट इंसिट्यूट ओफ हॉटी कल्चर कहा खोलने के बारे में सोचा है, तो भाई जी ये सोचा है कहाँ पर, अमरी खोलेगी, शुगर केन, यानि कि जो गन्य के उपर रिसर्च करेगी, और ये खोला जाएगा, कलान और गुर्दासपूर के अंदर, कलान और डिस्टिक गुर्दासपूर के अंदर, एक न्यू स्कीम चलाई जाएगी, for the monitoring of water quality, for the arsenic affected village, अब मेरी बात द्यान से समझो, arsenic हो poison बना देता है, जहर दे करीब ना दिन दे, ता एक स्कीम चलाई जाओगी, जड़ी पंजाब दे, अलग अलग पिंडा दे, उत्ते monitoring करूगी, नजर रखूगी, कि केड़े पिंड दी quality दे विच, water quality दे विच, arsenic आ गया, arsenic compound पाया गया है, clear, सब तो ज़्यादा, arsenic compound नाल affected जड़े village ने, ओ मिल दे ने, असाम दे विच, ते दुझे नमबर ते मिल दे ने, वेस्ट बेंगॉल दे विच, फिर ना मान दा है, चार खंड़ दा, clear, ते हुन ए arsenic compound है, pollution बाद दा जा रहे है, तर्ती दे नीचे पानी कट दा जा रहे है, ठीक है, कंपनिया दा होर बरस जाएंगे, दो नए technical college को convert किया जाएगा, universities के अंदर, clear है, next, agricultural marketing, innovation, innovation का मतलब होता है, something new, जिरा कुछ नमा सोच सके, agriculture, marketing, innovation, research, and intelligence center खोला जाएगा, मोहाली के अंदर, अब marketing का मतलब क्या होता है, promotion करना, यानि कि ऐसा नया center खोला जाएगा, जो नए नए तरीके सोचेगा, research करेगा, कि agriculture, जो पंजाब के product है, उन्हें किस तरीके से market के अंदर, marketing करके, promote करके बेचा जा सके, और ये center होगा, मोहाली के अंदर, जिसे अजीत गड़ भी बोलते हैं, भाई जी, am I clear or not, next, आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर बात करीगी है, वाइरोलोजी एक study होती है, जै study of virus नो, वाइरोलोजी केंदे, वाइरोलोजी दे एक center खोला जाओगा, जी में हुन, COVID-19 है, Corona virus, ठीक है, कि पाई अगे भी in future दे बीच, जे कोई वाइरस आजे, उन्हों की में tackle किता जा सकते है, वो दी study वास्ते, एक center खोला जाओगा, वाइरोलोजी center, जेना की, open होगा, गॉर्मेंट मेडिकल कॉलेज, अमरी सर दे अंदर, देखे, गॉर्मेंट मेडिकल कॉलेज, अमरी सर अल्रीडी है, इस मेडिकल कॉलेज दे अंदर, एक लग तो एक building बनाई जाओगी, जी नाग में मकसद, वाइरोलोजी, यानि की वाइरस नो, study करना बास्ते होगा, क्लि स्टेट गॉर्मेंट ही कम नहीं करोगी, ना ले दे, सेंटर गॉर्मेंट भी जुड के कम करोगी, तो नेशनल इंसिट्यूट ओफ वाइरोलोजी कहां ओपन किया जाएगा, मुहाली के अंदर, अब कुछ बाते हैं, कि पंजाब के अंदर, पंजाब बजट के अंदर, पं पंजाब साहित रतन अवज्ड जो पंजाबी पाशच लिखनाले लिखकानऊ दिता जनता है, पंजाब साहित रतन अवज्ड दे विच पैला जेरी इनाम राशी दस लग लुख सी, उन दस लुख ठों बदा के किन रुपर दिते गी घ बी लख से इक होर अवज्ड है जड लख रुपे कर दिती गई है, am I clear, ठीक है जी, नॉर्मली उन्ना सारे राइटर्स नूँ, पोईट्स नूँ, मुजीशियन्स नूँ या जर्मलिस्ट नूँ जित्ता जानता है, जैने डारेक्टली इंडारेक्टली पंजाबी लेंगोईज देनाल जुड़े होई है, next, पंजाब एग्रिकल्चर युनिवस्टी लुद्याना 1962 में बनी थी, राजीब गांदी नैशनल लौ युनिवस्टी पंजाबी युनिवस्टी के लिए, इनके कामकाज को सही से चलाने के लिए, 1064 क्रोड रुपे का बजट रखा गया है, पंजाबी युनिवस्टी पंज खतम करने बास्ती है, 7 नहीं, 7 नहीं होस्टल खोले जाएंगे, especially working women's के लिए, यानि कि जो काम करने वाली महिलाएं हैं, उनको रात में आने जाने की रहने की दिक्कत ना हो, 7 नहीं होस्टल खोले जाएंगे, ये खोले जाएंगे जिलंदर, लुद्याना, पटेला, मोहाल मांसा एंड बठिंडा के अंदर 1513 क्रोर रुपे का बजट प्रपोस्ड किया गया है पावर सबसीडी दी गई है डोमेस्टिक कंज्यूमर्स को डोमेस्टिक मतलब करे लूप वोगता तै जेड़े पणजाब दे करे लूप वोगता ने उनना नूढ पंदरा सो तेरह करोर रुपे दी बिजली दे विच सबसीडी दित्ती गई है क्लियर यानिक एक तरिके दी छूट दित्ती गई है सोलासो क्रोर रुपे दा बजट रख रखे गया में पंजाब की कमार्ट सिटी ऑल्रेय। सेंटर गॉर्मैनल ने मिशन चला ह। इस जिनों समार्ट सिटी मिशन के नया . जिदे तहद पूरे इंडिया दे विच सो सीटी जनू समार सीटी बनाना है ते पंजाब दे विच भी हो दे कुछ शेहर ने जिडे समार सीटी दे लिस्ट चाहूंदे ने यूनियन गवर्मेंट दे किंदर सरकार दे वो दे वास्ते सोला सो क्रोडर पे दा बजट रखे आग शेड़ यूण खंदे था तो फ्नी किंदर सीटी जनू जनू टून पे लिए ने विच साथी बज़ किंदाए भी हो दे विच साथी दुर से समार सीटी बनाना है प्रताून पूस्ते बनाना हूंदे प्रता दे मएंब को देखा पन्वादी जनूदीन फे है विच दिद